फ्रेंड्स, pregnancy एक ऐसा समय होता है जब माँ हर समय अपने गर्भस्थ शिशु के बारे में सोचती रहती है और इस बात का ध्यान रखती है कि कहीं गर्भस्थ शिशु को किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो। ये बहुत ही खुशनुमा पल होते हैं और इन पल को हर गर्भवती महिला एंजॉय करना चाहती है। लेकिन pregnancy के इस पूरे नौ महीने की जर्नी में कभी ना कभी गर्भवती महिलाएं ये सोचने पे मजबूर हो जाती हैं कि आखिर उनका गर्भस्थ शिशु लड़का है या फिर एक लड़की है, क्योंकि वो अपने आने वाले शिशु की तैयारियां स्टार्ट करना चाहती हैं। लेकिन आपको ये कंफर्म तभी हो पाता है जब आपका शिशु जन्म लेता है कि वो लड़का है या फिर एक लड़की है। लेकिन हमारे बड़े बुजुर्गों की माने या फिर कुछ रिसर्च की अगर बात की जाए तो उनसे ये दावा किया जाता है कि आप गर्भस्थ शिशु के लड़का या लड़की होने का पता लगा सकती हैं और उनमें से ही एक तरीका आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, वो है प्लेसेंटा की पोजीशन को देखकर। अक्सर आपने सुना होगा कि प्लेसेंटा की पोजीशन से आप ये जान सकती हैं कि आपका गर्भस्थ शिशु लड़का है या फिर एक लड़की है। तो किस तरीके से आपको अपने अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में प्लेसेंटा की पोजीशन देखनी है और ये कितनी हद तक सही है, ये आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नहीं हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए सबसे पहले बता दूं कि प्लेसेंटा एक ऑर्गन है जो कि पूरे नौ महीने आपके गर्भस्थ शिशु से जुड़ा हुआ रहता है और इसी से गर्भस्थ शिशु को न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। और जब आपकी डिलीवरी होती है, यानी कि आपका गर्भस्थ शिशु सर्विक्स के रास्ते बाहर आता है, उसके कुछ समय के बाद ही प्लेसेंटा की भी डिलीवरी करवा दी जाती है, यानी कि प्लेसेंटा को भी सर्विक्स के थ्रू बाहर निकाल लिया जाता है। तो pregnancy के दौरान ये ऑर्गन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्लेसेंटा की पोजीशन कई हो सकती है, जिसमें anterior placenta, posterior placenta, upper placenta और लो लाइन प्लेसेंटा भी होते हैं। इन पोजीशन में लो लाइन प्लेसेंटा एक ऐसी पोजीशन होती है जो pregnancy के दौरान ठीक नहीं मानी जाती, क्योंकि ये सर्विक्स के मुंह को ढक कर रखती है और इस कंडीशन में मिसकैरेज का खतरा काफी ज्यादा रहता है, पेट दर्द होने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं और डिलीवरी सिजेरियन होने के चांसेस भी सबसे ज्यादा रहते हैं, इसलिए इस पोजीशन को सही नहीं माना जाता। तो फ्रेंड्स, ये तो थी जानकारी प्लेसेंटा और प्लेसेंटा की पोजीशन से रिलेटेड। अब जान लेते हैं कि क्या आप प्लेसेंटा से ये जान सकते हैं कि आपका गर्भस्थ शिशु लड़का है या लड़की है। तो फ्रेंड्स, अगर घर के बड़े बुजुर्गों की बात करें तो उनका मानना है कि अगर pregnancy के दौरान प्लेसेंटा एंटीरियर रहता है तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की होती है। वहीं अगर प्लेसेंटा की पोजीशन पोस्टीरियर है तो गर्भस्थ शिशु एक लड़का माना जाता है। लेकिन आपको बता दूं, पूरी pregnancy प्लेसेंटा एक जगह पर नहीं रहता। जैसे जैसे शिशु मूवमेंट करता रहता है, ठीक उसी तरह प्लेसेंटा भी अपनी पोजीशन चेंज करता रहता है। हो सकता है आपने अल्ट्रासाउंड करवाया हो और इस बार अल्ट्रासाउंड में प्लेसेंटा की पोजीशन एंटीरियर हो, लेकिन जब आप नेक्स्ट अल्ट्रासाउंड करवाएं उस दौरान प्लेसेंटा की पोजीशन पोस्टीरियर भी आ सकती है। इस तरीके से फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान प्लेसेंटा भी अपनी पोजीशन चेंज करता रहता है, इसलिए आप इससे हंड्रेड परसेंट ये आइडिया नहीं लगा सकते हैं कि आपका गर्भस्थ शिशु लड़का है या फिर एक लड़की है। लेकिन जिज्ञासा के लिए आप ये देख सकते हैं, इसका आपको गलत मतलब नहीं निकालना है। वीडियो को समाप्त करती हूँ, धन्यवाद।